Hello students, class 9th mathematics का lines and ANGLES वाला चैप्टर कर रहे हैं, राइट। आज हम लोग एक्सरसाइज का क्वेश्चन करेंगे। आप NCERT की बुक निकाल लें, ठीक है, मैंने भी निकाल लिया है, ठीक है। मैं क्वेश्चन रीड करता हूं। इसमें देखिएगा page number 104, right, exercise 6.2, page number 104, question number 6। Okay, in figure PQ and RS are two mirrors placed parallel to each other, ठीक है, राइट। मैं बुक रख देता हूं यहां पर ताकि मैं डायग्राम ड्रॉ कर सकूं। ओके, चलिए डायग्राम इधर बना देते हैं। क्या बता रहे हैं, टू मिरर्स। ओके, एक मिरर का नाम इन्होंने यहां पर क्या दिया है, PQ, जो ऊपर वाला है। जैसे बुक में फिगर है वैसे ही अपने को बनाना पड़ेगा, ठीक है। और दूसरा मिरर है RS, ठीक है, एक R लिखा है मैंने और एक S लिखा हुआ है। अब आपसे क्या बोल रहा है, देखो ये दोनों मिरर्स हैं। मिरर्स क्या होंगे, जो एक तरफ से पॉलिश्ड होंगे, ठीक है, राइट। तो पॉलिश्ड दिखाने के लिए हमने कुछ ऐसा कर दिया है यहां पर, ठीक है, राइट। इधर अब जहां से पॉलिश किया है वहां से रिफ्लेक्शन नहीं होगा, ठीक है। ये वाली, ये वाली नहीं, ये अंदर वाली जो है ना, ये मिरर है, तो अंदर वाली उसकी क्या हो गई, रिफ्लेक्टिंग सरफेस हो गई। यहां पर भी जो अंदर वाली रिफ्लेक्टिंग सरफेस, मतलब दोनों की रिफ्लेक्टिंग सरफेस आमने सामने है। ओके, ये इस तरफ से पॉलिश है, ये इस तरफ से पॉलिश्ड है, रिफ्लेक्टिंग सरफेस दोनों का आमने सामने है। ऐसा क्वेश्चन में दे रखा है। आगे चलते हैं। PQ and RS are two mirrors placed parallel to each other. ये दोनों आपस में क्या हैं, पैरेलल हैं। आगे चलते हैं। An incident ray AB strikes the mirror PQ at B. ठीक है, एक इंसिडेंट रे, राइट, ये इंसिडेंट रे हो गया यहां पर AB, right. इसको मैं रब कर देता हूं प्रॉपरली, आपको दिख रहा होगा शायद। ओके, इस पॉइंट पे लिख दिया मैंने B। यहां से रिफ्लेक्ट होके ये इधर आ जाएगी, ये इसकी रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, तो यहां पर रे आई, ये इस पॉइंट से रिफ्लेक्ट हुई और इधर चली गई।
ठीक है, फाइन। आगे क्या बोल रहा है? The reflected ray moves along the path BC and strikes the mirror RS at C. और यहां से रिफ्लेक्ट होके वो इधर आ गई, पर इधर भी रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, इस पॉइंट को हमने क्या नाम दे दिया? सी, और यहां से दोबारा रिफ्लेक्ट हो गई। ठीक है, न्यू आई, यहां आई, यहां से रिफ्लेक्ट होके इधर चली गई, है ना। इसको थोड़ा प्रॉपरली बना देते हैं। ओके, चलिए इस तरीके से। ओके, इस लाइन को यहां पे फिगर में क्या नेम दे रखा है? डी, राइट। ये वाला पॉइंट क्या हो गया? डी। फाइन, लाइन। तो यहां से रे आई, इधर रिफ्लेक्ट हुई, यहां से दोबारा इधर आ गई, तो इधर भी रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, यहां से भी रिफ्लेक्ट हो गई। ठीक है, ऐसा इन्होंने डायग्राम दे रखा है। आगे पढ़ते हैं क्वेश्चन में, and again reflects back along C D, prove that A B parallel to C D. हमें प्रूफ करना है यहां पर ए बी और सी डी पैरेलल है। ठीक है, चलिए जी, सबसे पहले तो गिवन लिखने की अपनी रस्म पूरी कर लें। गिवन, राइट, गिवन हमें क्या दे रखा है यहां पर? P Q parallel to R S. ठीक है, पी क्यू और आर एस आपस में क्या है? पैरेलल। ये वाली लाइन, ये वाली लाइन आपस में पैरेलल, ऐसा क्वेश्चन में गिवन है। ठीक है, सबसे पहली चीज हमें यहां पर ये दे रखी है। बाकी ये incident ray, right, BC reflected ray, इधर आकर ये इंसिडेंट हो जाएगी, ये रिफ्लेक्टेड हो जाएगी। ओके, चलिए टू प्रूव, हमें यहां पर क्या प्रूफ करना है? हमें प्रूफ करना है A B parallel to C D. A B और सी डी आपस में यहां पर क्या है? पैरेलल है, ये हमें प्रूफ करना है। छोटा सा एक कंस्ट्रक्शन कर लेते हैं, राइट, क्योंकि जितना डायग्राम दे रखा है उसको थोड़ा सा हमें राइट प्रूफ करने के लिए कुछ और एडिशंस करने होंगे। ठीक है, चलिए करते हैं। तो कंस्ट्रक्शन यहां पर draw M B perpendicular to PQ and NC perpendicular to RS. MB इस जगह हमने एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया MB, राइट, डॉटेड लाइन से बता दूं, ठीक है, MB perpendicular to PQ। उसी तरह से इस पॉइंट पे हमने एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया, राइट, N C, N C perpendicular to R S, right. अब हम प्रूफ शुरू करने जा रहे हैं। प्रूफ शुरू करने से पहले हमें फिजिक्स का कॉन्सेप्ट याद है, राइट? फाइन। क्या हमने पढ़ा था? सपोज ये हमने मिरर ले लिया यहां पर, राइट? यहां से रे आई, इस पॉइंट से रिफ्लेक्ट होके इधर चली गई, राइट? और ये जो पॉइंट ऑफ रिफ्लेक्शन है, राइट, या फिर पॉइंट ऑफ इंसिडेंस बोलूं मैं यहां पर, यहां पर मैंने एक 90 डिग्री का एंगल ड्रॉ कर दिया ये, ओके। तो ये जो लाइन आ रही है इसको हम लोग क्या बोलते हैं? इंसिडेंट रे। और इस पॉइंट से रिफ्लेक्ट होके जो जा रही है इसको हम लोग क्या बोलेंगे? रिफ्लेक्टेड रे, ठीक है, फाइन। तो यहां से न्यू आ रही है इंसिडेंट रे और इस पॉइंट से रिफ्लेक्ट होके जा रही है रिफ्लेक्टेड रे। और ये जो मैंने 90 डिग्री का परपेंडिकुलर ड्रॉ किया है इसको हम लोग क्या बोलते हैं? नॉर्मल, ठीक है। तो हमने फिजिक्स में पढ़ा इंसिडेंट रे जो नॉर्मल के साथ एंगल बनाती है उसको हम लोग बोलते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंस। इसको हमने आई से डिनोट कर दिया, स्मॉल आई से, एंगल ऑफ इंसिडेंट। और ये जो रिफ्लेक्टेड रे है, ये जो इस नॉर्मल के साथ एंगल बना रही है, इसको हम बोलते हैं एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, राइट। ये एंगल ऑफ इंसिडेंस, ये एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, राइट। और according to the laws of reflection हमने पढ़ा angle of incidence is always equals to angle of reflection, I equals to R, ठीक है, फाइन। ये सबको याद आ गया होगा, मतलब I equals to R। हमें इधर कॉन्सेंट्रेट करना है और इधर आ जाएं आप। जैसे आप देखो ये लाइन इंसिडेंट रे है और ये रिफ्लेक्टेड रे है, तो आप देखो ये एंगल ऑफ इंसिडेंस हो गया और ये एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, तो ये दोनों एंगल आपस में इक्वल होंगे। मतलब अगर ये x होगा तो ये भी क्या होगा, x। समझ गए क्या? Angle of incidence is equals to angle of reflection. देखो ये इंसिडेंट रे, ये रिफ्लेक्टेड रे, तो ये वाला एंगल इसके इक्वल होगा, तो ये x है तो ये भी x। उसी तरीके से अगर मैं इस पॉइंट की बात करूं तो ये इंसिडेंट रे हो गई, ये रिफ्लेक्टेड रे, तो ये वाला एंगल इसके इक्वल हो जाएगा। Angle of incidence equals to angle of reflection. मतलब अगर ये y है तो ये भी क्या हो जाएगा, y। यहां तक की कहानी समझ में आ गई। चलिए आगे चलते हैं हम।
ओके, अब हम शुरू करते हैं प्रूफ। ठीक है, यहां पर लिख दिया प्रूफ। फाइन। अब आप देखो, सबसे पहले इन दोनों को इक्वल कर लेते हैं। फाइन, तो मैंने यहां पर इस तरह से लिख दिया angle A B M equals to angle M B C, right. A B M मतलब ये वाला एंगल, एम बी सी मतलब ये वाला एंगल, ये दोनों एंगल आपस में इक्वल होंगे। क्यों होंगे अभी मैंने बताया, राइट। फाइन, क्या रीजन है? Angle of incidence equals to angle of reflection. अगर ये दोनों आपस में इक्वल हैं तो हमने मान लिया let angle A B M equals to angle M B C equals to X. तो ये एक्स है तो ये भी क्या होगा, एक्स। उसी तरह से इधर आ जाते हैं, angle B C N equals to angle N C D. Same reason, angle of incidence equals to angle of reflection. ये वाला एंगल बी सी एन, ये वाला एंगल एन सी डी, ये वाला एंगल। ओके, तो हमने मान लिया let angle B C N equals to N C D equals to Y. यहां तक का काम पूरा हुआ। ओके, अब आप देखो, मैं जितना लिखा उतना पूरा हो गया। अब मैं ये कहना चाह रहा हूं कि ये वाली लाइन बी एन और सी एन आपस में पैरेलल है, राइट। क्या बोला मैंने? बी एम और सी एन आपस में पैरेलल है। क्यों पैरेलल है? ठीक है, राइट। मैं लिख देता हूं यहां पर, सबसे पहले लिख देते हैं यहां पर B M is parallel to B M is parallel to C N. Why? Perpendiculars to the parallel lines are also parallel. ये परपेंडिकुलर तो है, हमने ये तो बोला था ड्रॉ एम बी परपेंड, ये 90 डिग्री बना रहा है, ये भी 90 डिग्री। मैं यहाँ पर सिर्फ एक्शन ही कर रहा हूँ, बना नहीं रहा, वरना बहुत कुछ मैसअप सा लगेगा आपको। तो ये वाली लाइन इस पे परपेंडिकुलर है और ये वाली लाइन इस पे परपेंडिकुलर है। तो मैंने क्या बोला, perpendicular to the parallel lines are also parallel. ठीक है, जो लाइन पी क्यू और आर एस पैरेलल है, तो जो लाइन पैरेलल लाइन के परपेंडिकुलर होगी वो आपस में भी क्या होंगी, पैरेलल होंगी। ठीक है, राइट। तो इसलिए बी एम और सी एन आपस में यहां पर क्या है, पैरेलल। समझ गए ना, जैसे पी क्यू और आर एस पैरेलल है, ठीक है, ये लाइन इसके परपेंडिकुलर है, ये इसके परपेंडिकुलर है, तो ये दोनों आपस में पैरेलल हो जाएंगी। ओके, क्यों हो जाएंगी आप सोचो, नहीं आता है तो अपने टीचर इंचार्ज से कंसल्ट करें। ठीक है, तो फिलहाल मैं बता रहा हूं कि ये दोनों आपस में क्या है, पैरेलल है। चलिए इसी को आगे पढ़ाते हैं हम लोग स्टेटमेंट को। B M is parallel to C N and B C is the transversal. ठीक है, राइट, ये दोनों आपस में पैरेलल हैं और ये ट्रांसवर्सल है। समझ पा रहे हैं क्या? मैं जैसे यहां पर बना दूं इस तरह से कुछ, ये लाइन इधर है, ये लाइन इधर है और ये यूं आ रहा है बी सी, ये पॉइंट बी है, ये पॉइंट सी है, ये एम है, ये एन है। आप देखो ये वाली लाइन और ये वाली लाइन ये आपस में पैरेलल है, तो ये क्या हो जाएगा, transversal. B C is the transversal. The line which cuts two और more lines is called as transversal. अगर ऐसा है तो ये वाला एंगल इसके इक्वल हो जाएगा, राइट, ऑल्टरनेट इंटीरियर ANGLES. ठीक है, तो लिख सकते हैं therefore angle M B C is equals to angle B C N. ठीक है, ऑल्टरनेट इंटीरियर ANGLES आपको क्लियर हो चुके होंगे पहले, फाइन। तो इसके आगे लिख देता हूं मैं, वाई ऑल्टरनेट इंटीरियर ANGLES. अब आप देखो एम बी सी, ये वाला एंगल एम बी सी और ये वाला एंगल बी सी एन, मतलब ये दोनों आपस में इक्वल हैं, M B C B C N. M B C को तो क्या मान चुके हो आप, एक्स, और बी सी एन को क्या मान चुके हो, वाई। तो आपने क्या प्रूव कर दिया, एक्स इक्वल्स टू वाई। चलिए पॉज करके इतना लिखें, फिर अपन आगे डिस्कस करते हैं।
चलिए, आपने लिखा होगा तो हमने x equals to y prove कर दिया। ये वाला साइड रब कर रहा हूं मैं। चलिए देखते हैं इसको आगे। अब आप देखो, अगेन, अगेन मतलब दोबारा लिख रहा हूं मैं यहां पर क्योंकि वहां पर मिट चुका था, राइट। मैंने क्या किया, दोनों तरफ 2 से मल्टीप्लाई कर दिया। X equals to y आ चुका था ना यहां पर, x equals to y, multiply both the sides by 2, दोनों तरफ सेम ऑपरेशन कर सकते हैं। तो क्या हो गया ये 2x equals to 2y। 2x का मतलब होता है x प्लस x, तो अगर 2x हो गया तो ये पूरा एंगल क्या है यहां पर 2x, तो 2x का हम लोग क्या लिखेंगे, एंगल ABC। उसी तरह से 2y, y प्लस y, तो इस एंगल को क्या लिखेंगे, BCD, BCD। तो ध्यान से देखिए, आपने ये वाला एंगल इसके इक्वल कर दिया। ओके, कुछ डायग्राम इस तरह से है, इधर ही बना देता हूं मैं, इस तरह से डायग्राम बना हुआ है, राइट। तो आपने A B C D, तो आपने ये वाला angle A B C, A B C किसके इक्वल कर दिया, B C D, A B C B C D को, राइट। अब ध्यान से देखो ये एंगल क्या है, राइट। आपने क्या इक्वल कर दिया, आपने ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल इक्वल कर दिया। हमने क्या पढ़ा था कि अगर दो लाइन को पैरेलल प्रूफ करना है तो तीन कंडीशन है, या तो कॉरस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल कर दो, ऑल्टरनेट इंटीरियर एक्सटीरियर एंगल, या फिर the sum of interior angles on the same side of transversal is of 180 degree. तो इन तीनों में से हमने प्रूफ किया alternate interior angles are equal, ठीक है, राइट। तो हमने यहां पर इधर बना देता हूं मैं दोबारा डायग्राम। ये दोनों लाइन पैरेलल थी, इस तरह से था ए बी सी डी, हमने ये वाला एंगल इसके इक्वल प्रूव कर दिया, A B C equals to B C D. तो इधर लिखते हैं हम लोग, but they are alternate interior angles with lines AB and CD and transversal BC and are also equal, right? तो ये दोनों ऑल्टरनेट इंटीरियर ANGLES हैं, किसके साथ? AB और CD लाइन के साथ और BC ट्रांसवर्सल के साथ, और ऑल्टरनेट ANGLES हैं ये तो ठीक है, पर आपस में इक्वल भी हैं। तो अगर ऑल्टरनेट इंटीरियर ANGLES इक्वल हो जाएँ तो जो लाइंस आपने ली हैं वो लाइंस क्या हो जाएँगी? Parallel. AB is parallel to CD, right? Fine, hence proved. This is what we have to prove. आप पॉज करके लिख लें प्लीज। चलिए, आपने लिख लिया होगा। तो आज हमने राइट एक एक्सरसाइज और खत्म करी, राइट। मैंने तो आपको एक क्वेश्चन बताया, तीन एग्जाम्पल्स बता दिए इससे पहले। अब क्वेश्चंस आपको ट्राई करने, समझ गए आप मेरी बात? क्योंकि अगर मेरा बताया हुआ क्वेश्चन देखेंगे और इसी को कर लेंगे तो इससे MATHEMATICS नहीं आएगी, राइट। मैंने बताया, मैं तो सिर्फ आपको एक गाइडेंस दे रहा हूं, ठीक है, आपको एक तरीका बता रहा हूं कि क्वेश्चन कैसे सॉल्व करना है, बाकी आपको मेहनत करनी है, ठीक है, राइट। अब आप बाकी क्वेश्चंस अच्छे से करें, ठीक है, राइट। इसके साथ जो वर्कशीट आएगी वो वर्कशीट भी करें, राइट। अपने आप कोशिश करनी है, ठीक है, गूगल से, किसी भैया दीदी से, राइट, कहीं और से पूछकर चीटिंग करके अपने को नहीं करना है वर्कशीट को, खुद की मेहनत से करना है, ठीक है। आप मेहनत नहीं करोगे आपको MATHEMATICS नहीं आएगी, चाहे कोई भी आपको कितना बता दे, ठीक है, चाहे आप गूगल से कितना भी देख के कर लो, ठीक है। तो प्लीज़ ऐसा काम नहीं करें। तो जो इस लेक्चर के साथ वर्कशीट आएगी वो आपके लिए है, आपको सॉल्व करनी है, गूगल को नहीं करनी है, ठीक है। तो अपने आप करेंगे, जो भी डाउट आएगा उसके लिए आपको डाउट टीचर्स अपॉइंट हो चुके हैं, ठीक है, राइट, उनसे आप डाउट क्लियर करिएगा, ओके। तो नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं सेम चैप्टर के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। तब तक प्रैक्टिस करते रहें, पढ़ते रहें और अपना ध्यान रखें। बाय।